हिमाचल प्रदेश विधान सभा चुनाफ से पहले कॉंग्रेस भाजपा के बीच वार पलट वार का दौर जा रही है। कॉंग्रेस ने अपनी 10 गरंटियों में सबसे पहली गरंटी ओल्ड पेंचन स्कीम को बहाल करने की रखी है। उन्हें कहा कि कॉंग्रेस पार्टी सता में आने के 10 दिन के अंदर ही ओल्ड पेंचन स्कीम को बहाल कर देगी। अमित नंदा ने कहा कि Old Pension, New Pension Scheme से करमचारी को नुकसान हो रहा है करमचारी लंबे समय से Old Pension Scheme की बहाली को लेकर आंदोलन रथ है लेकिन बावजुदीस के सरकार इसके लिए गंभे नज़र नहीं आ रही है कि आज की जो प्रेस वारता है वो Old Pension Scheme की बहाली को लेकर जो कॉंग्रेस पार्टी द्वारा दी गई गई गरंटी है जो की नंबर एक गरंटी है उसे सरकार कॉंग्रेस की सरकार बनते ही दस दिन के अंदर लागू किया जाएगा उस बारे में आज में प्रेस कॉंफरेंस किया किस तरीके के दक्तर है वो प्रामी Old Pension लेके बहुत सारे इशूज है इस चीज़ को Employees को समझने में जो है वो भी बहुत बड़ा समय लग गया जब हम इसका comparison देखते हैं तो इसमें GPF को लेके एक बहुत बड़ी difference है हमारे old जो family pension है उसको लेके बहुत बड़ी एक difference है जो contributory अब ये pension 10% mandatory आप employee की तंखा का पैसा काट रहे हैं वो एक अलग description है ये जो पैसा है ये insurance company हों दुआरा stock market में लगाया जा रहा है stock market के risk से आप लोग जो है बली बानती आप लोग परिचित रहे हैं अगर कोई global recession या कुछ ऐसा कोई issue हो गया तो हमारे करमचारियों भाई जो पैसा है उसके डूबने का खत्रा है तो ये मुख्या मांगे है और करमचारी हिमाचल प्रदेश के करमचारी हमेशा ही जो है काफी मेहनत करते हैं और काफी जो है लोग इन चीजों के research करते रहते हैं तो मैंने ही समझता कि इनकी जो मांगे है या नजायज है बिल्कुल सही मांग है और जो है Congress Party इसका पुर जो समर्दन करते हैं अगर बात सरकारों के की जाए तो यह जो इनिशेट किया है यह 2003 में भाजबा सरकार नहीं किया और केंद्रों पे इसको थूपा गया है कि अगर आप इससे लागू नहीं करेंगे तो आपकी ग्रांट जो है रोग दे जाएगे